हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में जानेंगे CA foundation class twelfth का marksheet हो या नहीं तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड कैसे अपडेट करेंगे। जिन बच्चे के पास क्लास ट्वेल्थ का marksheet होगा वो क्लास ट्वेल्थ का marksheet अपडेट कर देंगे। जिन बच्चों के पास क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड होगा वो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड को अपडेट करेंगे। अब ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, आपका सितंबर 2024 अटेम्प्ट हो या जनवरी 2025, जून 2025, सितंबर 2025 या जनवरी 2026, प्रोसेस सेम होगा। देखो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लोगे तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सीए रिलेटेड एक भी डाउट आपको आ ना सके। और हाँ, सीए रिलेटेड सबसे पहले Chartered Studies अपडेट करता है तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, कोई एडिशनल डाउट है, मुझसे बातें करना चाहते हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो Chartered Studies के इंस्टाग्राम पे।
लाइव डेमो बात कर लेते हैं कैसे अपलोड करना। अब ध्यान से बातें को सुनना, आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ का marksheet अपडेट करना है या क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड, ध्यान से बातें को सुनिएगा। आपको सबसे पहले SSP portal पे लॉगिन करना है, SSP portal पे क्लिक कर देना, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड लिखना है, लॉगिन कर लेना है। नहीं लॉगिन कर पाओगे, नीचे में फॉरवर्ड पासवर्ड का भी ऑप्शन है, तो उस पर क्लिक करके फॉरवर्ड कर सकते हो अपने पासवर्ड को अगर पता नहीं है तो। वैसे कैसे लॉगिन करना, इस टॉपिक पे भी मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी स्टूडेंट्स SSP portal पे लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, उस वीडियो को जरूर देख लेना। जैसे ही आप लोग लॉगिन करोगे SSP portal पे तो आपके सामने ऐसा डैशबोर्ड शो करेगा। और हाँ, पहले क्या होता था, अपडेट प्रोफाइल पे बच्चे क्लिक करके यहाँ पे ही क्वालिफिकेशन डिटेल अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाता था अपडेट करने का, बट अब यहाँ पे नहीं आ रहा है, बच्चे परेशान हो रहे हैं। जहाँ पे Chartered Studies है, परेशान होने वाला कोई बात है क्या? आपको क्या करना है, basic profile edit forms update profile यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हो, यहाँ पे ही आपको क्वालिफिकेशन डिटेल अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करना है। देखो स्टूडेंट्स, अगर आपका क्लास ट्वेल्थ का marksheet अपडेट होगा तो प्रोविजनल में यहाँ पे वाई लिखा होगा, तो वाई नहीं लिखा होगा, एन लिखा होगा। इसका प्रोविजनल में यस लिखा रहने का मतलब है क्लास ट्वेल्थ का marksheet अपडेट नहीं, आपको अपडेट करना पड़ेगा। ऊपर में क्लास टेंथ ट्वेल्थ यहाँ पे डिप्लोमा, आपको उस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा क्लास ट्वेल्थ का marksheet. मुझे पता है ना अभी भी कुछ स्टूडेंट्स को डाउट होगा, प्रोविजनल में वाई शो करेगा, यस मेरा प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन है, हमें क्लास ट्वेल्थ का marksheet अपडेट करना है। प्रोविजनल में एन शो करेगा, मेरा प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन नहीं है, मेरा ऑलरेडी पहले कभी ट्वेल्थ का marksheet अपडेट है, तो हमको दोबारा नहीं करना, दोबारा से कभी नहीं करना होता। CA Foundation का एग्जाम देने के लिए आपको क्लास ट्वेल्थ का marksheet अपडेट करना, एग्जाम के एडमिट कार्ड रिलीज होने से पहले तक जरूरी होता है। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, यहाँ पे आप लोग अपना क्लास ट्वेल्थ में रोल नंबर लिखोगे, कौन से बोर्ड से हो वो सेलेक्ट कर लोगे। इसके बाद कौन से मंथ में एग्जाम दिए हो वो यहाँ पे लिख लोगे अपने मन से, मतलब जिस मंथ में आपका एग्जाम चला था याद कर लीजिएगा। ऐसा नहीं कोई इसमें हार्ड एंड रूल है कि नहीं अगर एक दो मंथ आगे पीछे हो गया तो आपको एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा। अपने मन से जब एग्जाम हुआ वो ईयर सही लिखना है, ईयर में मिस्टेक मत करना।
अब जिनको क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करना है तो सीधा अवेटेड है यहाँ पे, है ना, अवेटेड ही रहने देना और क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड क्लिक करके अपलोड कर देना। सिंपल सा बात है, कोई परेशान होने वाला बात नहीं। लेकिन जिनके पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट आ चुका है तो उनको अवेटेड क्यों रहने देना, वो पास्ट सेलेक्ट करेंगे, पास्ट सेलेक्ट करने के बाद और उनका क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट हो जाएगा। इसमें कोई परेशानी वाली बात ही नहीं है। क्लास ट्वेल्थ वाले कॉलम में ही अवेटेड अवेटेड रखोगे तो class twelfth admit card upload करने का ऑप्शन आ जाएगा। पास्ट कर दोगे तो क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट करने का आपके पास ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल सा बात है, डाउट आना नहीं चाहिए स्टूडेंट। और अवेटेड रखोगे ना तो आपको कोई भी मार्क्स फिल करने का जरूरत नहीं है। जब आपके पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट आएगा उस समय अपडेट कर दीजिएगा। और हाँ, क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करोगे तो प्रोविजनल बेसिस पे ही आप लोग एग्जाम दोगे, आपका रिजल्ट आ जाएगा। सीए इंटरमीडिएट में जाओगे रजिस्ट्रेशन करते समय, उस समय अपना क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट कर देना सीए इंटरमीडिएट के समय। तो इतना कोई परेशान होने वाला नहीं है।
आपका जो भी अटेम्प्ट होगा CA Foundation का सितंबर 24 या जनवरी 25 या CA Foundation का जून 25 या सितंबर 25, जनवरी 2026, इसका क्या लास्ट डेट होगा क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या एडमिट कार्ड अपडेट कर, जो भी लास्ट डेट आएगा channel time to time update करता रहेगा। इस वीडियो में बस सीख लीजिए कैसे क्या अपडेट करना।
देखो स्टूडेंट्स, अगर आपको क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट करना है तो ध्यान से बातें को सुन लेना। अगर ओरिजिनल है सीधा फोटो को स्कैन करो, अपलोड कर दोगे। अगर इंटरनेट वाला है या डीजी लॉकर है उसको स्कूल प्रिंसिपल से अटेस्ट करवाओगे या नहीं तो सीए से, अगर स्कूल प्रिंसिपल से नहीं उससे अटेस्ट करवाने के बाद यहाँ पे अपलोड करोगे। फाइल का साइज एक एमबी तक होना चाहिए, एक एमबी से ज्यादा नहीं। JPG, JPEG format, PDF format में ही अपलोड कर सकते हो, अलग फॉर्मेट में अपलोड करोगे अपलोड ही नहीं होगा। सेम रूल है क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड, और क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपलोड कर दो तो एग्जाम में अपीयर कर सकते हो, लेकिन प्रोविजनल बेसिस पे इंटरमीडिएट के रजिस्ट्रेशन करते समय आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट करना पड़ेगा। सिंपल सा बात है। तो मैं यहाँ पे अपलोड कर दे रहा हूँ क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट, ठीक है। जैसे ही मैं अपलोड करूंगा, अपलोड करने के बाद नीचे में यहाँ पे क्लिक here to download करके भी मार्कशीट देख सकते हो, क्लोज कर देना। यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट हो गया। इतना ही नहीं प्रोसेस है, अब आपको नीचे में I agree पे क्लिक करना है, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है, आपके मोबाइल नंबर या नहीं तो ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा, कैप्चा फिल करोगे, फिल करने के बाद सबमिट करोगे, ओटीपी लिखने के बाद ओटीपी वैलिडेट सक्सेसफुल हो जाएगा। अब नीचे स्क्रॉल डाउन करना, इसके बाद नीचे में भी आपको सबमिट का ऑप्शन है, आपको यहाँ पे सबमिट करना, अभी छोड़ नहीं देना। सबमिट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे क्या बोल रहा है, टेंथ का भी डिटेल एक बार फिर से फिल कर दीजिए, कोई भी मंथ ईयर नहीं यहाँ पे सही से फिल हुआ है, तो एक बार क्या करना, टेंथ डिटेल भी एक बार फिर से फिल कर देना। हाँ, यहाँ पे अगर आप लोगों से पूछे ना, अगर आपके स्क्रीन पे आएगी टेंथ डिटेल नहीं फिल हुआ उसका मंथ ईयर, तो एक बार फिर से हम जा करके उसका टेंथ का जो भी जिस मंथ में एग्जाम दिए थे, जिस ईयर में एग्जाम दिए थे, उसको सेलेक्ट कर दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पे सब कुछ आपको शो ही करेगा स्क्रीन पे। ओटीपी से सक्सेसफुल वैलिडेट करना है। इसके बाद क्या करना, वो हो गया, लास्ट में सबमिट करने का ऑप्शन आएगा, एक बार फिर से पूछेगा ओके, ठीक है, सबमिट करना चाहते हो, जैसे ही ओके पे क्लिक कर दोगे आपका चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट हो गया। अब आप लोग रिलैक्स होकर के पढ़ाई करो, क्योंकि आपके स्क्रीन पे शो करके अब आप बार बार परेशान नहीं होगे क्या क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट हुआ, क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट हुआ या नहीं हुआ। कुछ परेशान होने का जरूरत नहीं है, दस वर्किंग डेज में ऑटोमेटिक यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, रिलैक्स रहोगे। बट कुछ लोग फालतू का टेंशन लेते हैं, कोई बात नहीं है। स्टूडेंट्स फंक्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आपको क्लिक करना है कहाँ पे, ध्यान से बातें को, सबमिट एंड पेंडिंग एप्लीकेशन यहाँ पे शो करेगा। इसके बाद प्रोफाइल एडिट यहाँ पे आपको क्लिक कर देना, आप जो अपडेट किए रहोगे यहाँ पे शो करेगा। आपको क्या करना है, एक्शन और आई बटन पे क्लिक करना, एक्शन आई बटन पे क्लिक करोगे, जैसे ही एक्शन आई बटन पे क्लिक करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो कर जाएगा। यहाँ पे क्या लिखा रहेगा, एप्लीकेशन स्टेटस में सबमिटेड, और आपको क्या करना है, एप्लीकेशन सबमिटेड है, रिलैक्स होकर के वेट करना। इतना परेशान होने वाला बात भी नहीं है स्टूडेंट्स, दस वर्किंग डेज में ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। प्रोविजनल में जो वाई शो कर रहा है ना, वहां पे एन शो करने लगेगा। सिंपल सा बात है, एन का मतलब प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन नहीं है, यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिटेड है। लेकिन एक और बात, जो लोग क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपलोड करेंगे तो उनका प्रोविजनल में वाई ही शो करेगा, एन नहीं शो करेगा। तो क्यों, आपके मन में डाउट आ सकता है ना, क्योंकि आप प्रोविजनल बेसिस पे एग्जाम दे रहे हो। क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट जब अपडेट कर दोगे तब जाकर के आपको एन शो करेगा। सिंपल सा बात है। मान लेते हैं आप क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट कर रहे हो, क्या इससे आपके एग्जाम में, CA Foundation के एग्जाम में कोई फर्क पड़ेगा, रिजल्ट पे फर्क पड़ेगा? जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। फाउंडेशन एग्जाम पास कर जाओ, उसके बाद जब आप इंटरमीडिएट में जाओगे रजिस्ट्रेशन करते समय, उस समय क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट मैंडेटरी हो जाएगा। अगर आपके पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट नहीं है तो कोई बात नहीं है, क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करके CA Foundation का एग्जाम में अपीयर कर सकते हो।
आई होप कि स्टूडेंट्स आपका सारा डाउट क्लियर हो गया। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीए रिलेटेड एक भी अपडेट और नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। और मुझसे बातें करना चाहते हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो Chartered Studies के इंस्टाग्राम पे। वैसे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में Chartered Studies का टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।